नमस्कार, आप देख रहे हैं Dainik Savera TV. मैं हूं आपके साथ सृष्टि शर्मा। इस बुलेटिन में हम बात करेंगे हिमाचल की तमाम बड़ी खबरों को लेकर। दिन भर में हिमाचल में क्या कुछ खास रहा है, हिमाचल की राजनीति में क्या विशेष यहाँ पर चल रहा है, क्योंकि हिमाचल के जो सीएम है, नए सीएम, वो अभी दिल्ली दौरे पर है। क्या कुछ यहाँ पर विशेष रहने वाला है, इन सब बातों को लेकर हम इस बुलेटिन में चर्चा करेंगे। लेकिन सबसे पहले जो है वो बात करते हैं कि हिमाचल का जो विधानसभा सेशन है, पहला विधानसभा सेशन जो है नई सरकार बनने के बाद विधानसभा सत्र की अधिसूचना जो है वो जारी हो चुकी है। उसको लेकर जो है सबसे पहले इस खबर पर नज़र डालते हैं। आ, क्या है, क्या खबर है, अधिसूचना जारी हो चुकी है, क्या कुछ आगे रहने वाला है। विधानसभा सत्र जो है उसकी अधिसूचना यहाँ पर जारी हो गई है। 22 दिसंबर से 24 दिसंबर तक धर्मशाला के तपोवन में हिमाचल की नई सरकार का ये पहला सेशन जो है वो रहने वाला है। विधानसभा का पहला सेशन congress के मुख्यमंत्री बनने के बाद, congress की सरकार हिमाचल में बनने के बाद ये पहला विधानसभा का सत्र है जो इस बार होने वाला है। इसमें क्या कुछ खास रहने वाला है, इसको लेकर बात कर लेते हैं। तीन दिन का ये जो है सेशन जो है रहने वाला है। तपोवन में ये सेशन जो है वो लिया जाएगा। इसमें जो है इसकी जो अधिसूचना है उसका स्केड्यूल कुछ इस प्रकार से है। जो 24 दिसंबर को जो है 22 से 24 दिसंबर तक तीन दिन का ये सेशन रहने वाला है। 22 दिसंबर को यानी कि पहले दिन सेशन के पहले दिन पर जो है विधायकों का शपथ ग्रहण होगा। जो चुने हुए विधायक हैं सभी के सभी जो इस सत्र में भाग लेने वाले हैं, उनका यहाँ पर जो है शपथ ग्रहण यहाँ पर किया जाएगा। ये शपथ ग्रहण जो है वो प्रोटेड स्पीकर जो है, जो स्पीकर है चंद्र कुमार, वो यहाँ पर 22 दिसंबर को तपोवन में विधायकों का शपथ ग्रहण करवाएंगे। इसके बाद अगले दिन यानी कि 23 दिसंबर को विधानसभा के नए अध्यक्ष और उपाध्यक्ष जो है उनका यहाँ पर चुनाव किया जाएगा। अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के चुनाव के अलावा राज्यपाल जो है राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर, वो यहाँ पर विधानसभा को 23 दिसंबर को संबोधित करेंगे और अगले दिन यानी कि 24 दिसंबर को सेशन का जो आखिरी दिन रहेगा उस दिन राज्यपाल के अभिभाषण के बाद जो है धन्यवाद प्रस्ताव होगा और चर्चा जो है यहाँ पर शुरू होगी। हालांकि जो पहला जो सेशन रहता है सामान्य तौर पर पहले सत्र में जो है वो यहाँ पर ज़्यादा जो कुछ है बिजनेस नहीं होता है, यहाँ पर प्रश्नकाल जो है वो भी कम रहता है। लेकिन इस बार क्योंकि नई सरकार आई है भाजपा और congress के बीच, इसलिए टकराव जो है इस सेशन में ज़रूर देखी जा सकती है, क्योंकि हिमाचल में जिस तरीके से सीमेंट फैक्ट्रियों के बंद होने का मामला है, जो अभी नई सरकार के आने के बाद अभी कैबिनेट जो है वो यहाँ पर डिसाइड नहीं की गई है, इसको लेकर भी भाजपा जो है इस सेशन में विधानसभा के पहले सत्र में congress को ज़रूर घेर सकती है, क्योंकि अभी तक जो है यहाँ पर मंत्रिमंडल का गठन नहीं हो पाया है congress द्वारा। इस मुद्दे को भी यहाँ पर भाजपा जो है सेशन में उठा सकती है। गर्मा गर्मी का माहौल जो है दोनों ही पार्टियों के बीच यहाँ पर ज़रूर देखने को मिल सकता है। इसके अलावा जो है जो विधानसभा का ये पहला सत्र है मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू के लिए भी बेहद खास रहने वाला है, क्योंकि पहली बार वो हिमाचल की जनता के सामने अपना विजन रखने वाले हैं। इस सेशन के ज़रिए वो अपना विजन जो है वो जनता के सामने रख सकते हैं। उनके लिए एक मौका भी यहाँ पर रहेगा कि किस तरीके से जो हिमाचल को लेकर उनका विजन है वो हिमाचल की जनता के सामने रखा जाएगा। तो 22 दिसंबर से 24 दिसंबर तक तीन दिन तक ये जो सेशन है वो धर्मशाला के तपोवन में रहने वाला है। अगली खबर पर नज़र डालते हैं। अगली खबर ये है कि सुखविंदर सिंह सुक्खू जो है वो कहाँ रहने वाले हैं। सुखविंदर सिंह सुक्खू ने शपथ ग्रहण करने के बाद जब अपना कार्यभार संभाला उसके बाद से वो दिल्ली यात्रा पे है। आज राजस्थान के अलवर में 40 विधायकों के साथ जो सुखविंदर सिंह सुक्खू है वो भारत जोड़ो यात्रा में शामिल हुए थे Rahul Gandhi के साथ। उन्होंने आज भारत जोड़ो यात्रा की है। प्रतिभा सिंह भी यहाँ पर मौजूद रही। इसके अलावा मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री के साथ उप मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री और अन्य विधायक जो है congress पार्टी के वो भारत जोड़ो यात्रा में अलवर में मौजूद रहे। हालांकि अब जो है वो दिल्ली वापस आ चुके हैं। कल दिल्ली में वो यहाँ पर कुछ मीटिंग्स करने वाले हैं। प्रधानमंत्री मोदी से वो मुलाकात कर सकते हैं। हाईकमान जो congress का है उनसे यहाँ पर बातचीत ज़रूर यहाँ पर दिल्ली में मीटिंग्स करने वाले हैं, क्योंकि हिमाचल का मंत्रिमंडल का गठन जो है उसको लेकर सुक्खू ये क्लियर कर चुके हैं कि हाईकमान से जो फैसला लिया जाएगा उसके बाद ही जो है मंत्रिमंडल का यहाँ पर गठन होगा। इसके विस्तार को लेकर जो है जो हिमाचल का मंत्रिमंडल जो होगा उसको लेकर हाईकमान ही फैसला करने वाला है। इसलिए जो सुखविंदर सिंह सुक्खू, सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू का ये दिल्ली दौरा है ये बेहद ही खास रहने वाला है। इसके अलावा बात कर लेते हैं कि अटल टनल को लेकर सुखविंदर सिंह सुक्खू ने क्या कहा है। और अपने कार्यकाल के पहले दिन पर ही सुखविंदर सिंह सुक्खू ने यहाँ पर नोटिफिकेशन जो है वो जारी कर दिया था। अधिकारियों को ये कह दिया था कि अटल टनल की जो एक शिलान्यास पट्टिका है जो 2020 में गुम हो गई थी, जिस पर सोनिया गांधी का यहाँ पर नाम लिखा गया था, उसे वापस लगाया जाए। हालांकि ये जो विवाद है इस पर bjp उन्हें बार बार घेर रही थी कि पदभार संभालते ही सुख मुख्यमंत्री जो है वो bjp के फैसलों पर जो है यहाँ पर सवाल उठा रहे हैं। लेकिन आज एक ट्वीट करके सुख, सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू ने ये क्लियर कर दिया है कि ना ही जो है अटल टनल का नाम यहाँ पर बदला जाएगा, ना ही जो है यहाँ पर जो है पट्टिकाएं बदली जाएगी। लेकिन जो एक पट्टिका 2020 में यहाँ पर जो शिलान्यास की एक पट्टिका लगी हुई थी वो गुम हो गई थी, उसे यहाँ पर ज़रूर दोबारा यहाँ पर लगाया जाएगा, क्योंकि ये जो विवाद है ये लगातार तूल पकड़ रहा था कि सत्ता में आते ही जो मुख्यमंत्री है वो bjp के किए हुए कार्यों पर सवाल उठा रहे हैं। अब बात कर देते हैं कि प्रदेश के नए सीएम को लेकर bjp के जो अध्यक्ष है, प्रदेश अध्यक्ष हिमाचल bjp के सुरेश कश्यप, उन्होंने क्या कहा है। हिमाचल bjp के जो प्रदेश अध्यक्ष है सुरेश कश्यप, उन्होंने सुखविंदर सिंह सुक्खू को लेकर यहाँ पर तंज कसा है कि जिस तरीके से सीएम सुखविंदर का ग्राफ जो है लगातार बढ़ रहा था वो अचानक से जो है नीचे गिरता हुआ दिखाई दे रहा है। एकदम से वो मुख्यमंत्री बन गए, मुख्यमंत्री की जिम्मेदारी यहाँ उन्हें मिल गई, लेकिन जनता से जो congress ने वादे किए थे, जो दावे congress पार्टी जो है हिमाचल की जनता से कर रही थी, उन्हें आश्वासन दे रही थी कि क्या क्या काम जो है वो हिमाचल में होंगे, उन पर अभी तक जो है यहाँ पर बातचीत नहीं की गई है। और यहाँ पर जो है congress पार्टी अभी तक अपना मंत्रिमंडल तक जो है उसको लेकर यहाँ पर तय नहीं कर पाई है कि उनका मंत्रिमंडल कब, मंत्रिमंडल का विस्तार कब किया जाएगा। सुखविंदर सुखविंदर सिंह सुक्खू पर तंज कसते हुए सुरेश कश्यप ने ये भी कहा है कि जिस तरीके से जो हिमाचल में फैक्ट्रीज बंद हो रही है, सीमेंट फैक्ट्री बंद होने का मामला है वो लगातार तूल पकड़ रहा है। यहाँ पर लोगों के रोज़गार यहाँ पर छिनने लगे हैं, लोगों की नौकरियाँ खतरे में है, लेकिन congress पार्टी जो है वो भारत जोड़ो यात्रा में जुड़ी हुई है। congress के विधायक जो है वो सेंटर मिनिस्टर्स जो है उन्हें यहाँ पर जो है आला कमान को अपने खुश करने में लगे हुए हैं और जनता की उन्हें कोई फिक्र नहीं है। मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री ये कह रहे थे कि जो हिमाचल में नई सरकार आई है वो जो दावे congress ने किए हैं वो पूरे करेगी, लेकिन सुरेश कश्यप यहाँ पर लगातार जो है सुखविंदर सिंह सुक्खू पर तंज कसते हुए कह रहे हैं कि congress पार्टी जितने वादे जो प्रदेश की जनता से कर रहे थे उसे कब पूरा करने वाले हैं, क्योंकि अभी तक जो है ना ही मंत्रिमंडल का विस्तार किया गया है, ना ही जो है यहाँ पर जनता के लिए जो है कुछ अभी तक जो ऐलान है यहाँ पर कुछ किए गए हैं और ये जो मामले हैं, चाहे ये चाहे सीमेंट फैक्ट्रीज़ के बंद होने का मामला हो, इसको लेकर भी यहाँ पर जो है congress पार्टी जो है यहाँ पर अप, जो अपने आला कमान है या फिर जो इनके गुट है उन्हें मनाने में लगी हुई है। ये सुरेश कश्यप का कहना है सुखविंदर सिंह सुक्खू को लेकर कि भाजपा ने पिछले जितने भी काम किए हैं उसको लेकर अभी तक जो है कोई फैसले यहाँ पर जो है congress पार्टी नहीं कर पाई है। विधायकों के बीच में अभी जो है एक तालमेल नहीं बैठ पाया है congress के। ये सब जो तंज है सुरेश कश्यप लगातार congress सरकार पर जो है हिमाचल की वो कस रहे हैं। सुखविंदर सिंह सुक्खू के को लेकर भी उन्होंने ये सारी बातें कही है। इसके अलावा बात कर लेते हैं कि हिमाचल में जो है मौसम कैसा रहने वाला है। पिछले कुछ दिनों से जो है हिमाचल में न्यूनतम तापमान जो है वो लगातार यहाँ पर गिरता हुआ ज़रूर नज़र आ रहा है। सुबह और शाम के वक्त जो है ठंड यहाँ पर बढ़ चुकी है। हालांकि दिन में जो है मौसम सुहाना बना हुआ है, धूप यहाँ पर खिली हुई खिली हुई दिख रही है। जो मौसम विभाग है शिमला, उनके द्वारा यहाँ पर पूर्वानुमान लगाया गया था कि 19 दिसंबर तक जो है हिमाचल का मौसम जो है वो साफ बनने वाला बना रहने वाला है। हिमाचल में जो है वो यहाँ पर धूप खिली रहेगी। हालांकि जो है न्यूनतम तापमान जो है कई जगहों पर वो माइनस पाँच से भी नीचे जाकर जा चुका है और जो मैदानी क्षेत्र है हिमाचल के वहाँ पर ठंड बढ़ रही है। हालांकि जो पहाड़ी क्षेत्र है जैसे शिमला और डलहौजी, हिमाचल के जो पहाड़ी क्षेत्र है वहाँ पर दिन में धूप ज़रूर है, लेकिन सुबह शाम जो है ठंड जो है वो ज़रूर थोड़ी बढ़ चुकी है। और इसी के चलते जो है यहाँ पर शिमला सहित प्रदेश के कई जगहों पर 19 दिसंबर तक जो है मौसम साफ होने के यहाँ पूर्वानुमान ज़रूर लगाया गया है। तो ये कुछ खास खबरें थी जो आज दिन भर में हुई है हिमाचल के मौसम को लेकर। इस बुलेटिन में हमने आपसे बातचीत की है किस तरह का जो मौसम है वो हिमाचल में रहने वाला है, प्रदेश की जो सरकार है वो उनका मंत्रिमंडल का विस्तार कब तक होगा, किस तरीके से जो है प्रदेश सरकार का जो पहला विधानसभा सेशन रहने वाला है उसकी अधिसूचना के बाद क्या कुछ खास रहने वाला है, ये सब बातें इस बुलेटिन में हमने आपसे साझा की है। प्रदेश और देश की तमाम जानकारी के लिए देखते रहिए Dainik Savera TV.